नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में ऑन पैसिव के प्रोडक्ट्स के बारे में बात करेंगे। लेकिन दोस्तों मैं आप लोगों से एक सवाल पूछना चाहता हूं, जो ऑन पैसिव कंपनी के जो प्रमोटर हैं, मोटिवेटर हैं और जो ऑन पैसिव का प्लान प्रेजेंट करते हैं और बहुत सारी अपडेट आप लोगों को हफ्ते में या दस दिन में आकर देते हैं, अभी वो लोग कहाँ हैं उनके बारे में आप लोग सोचिए। दोस्तों अभी गुरसमिंदर सिंह ढिल्लन की एक ऑडियो आई है जिसमें उन्होंने मेल चेंज कैसे करना है इसके बारे में कुछ आप सब लोगों को कुछ न कुछ बात बताई है। लेकिन दोस्तों क्या हुआ कि ये सारी चीज़ें डाइवर्ट कर दी गई, एक ओ फाउंडर का नाम लिया गया था और वो नाम क्यों बदला गया गो फाउंडर का ओ फाउंडर से, एक तीर से कई निशाने कैसे साधे गए, ये भी मैं आगे आने वाली वीडियोस में आपके सामने बिल्कुल क्लियर करने जा रहा हूँ। और क्या भी जांच चल रही है ऑन पैसिव की, ये भी क्लियर करने जा रहा हूँ। लेकिन दोस्तों आज मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि ये सभी लोग जो मोटिवेशन स्पीकर हैं ऑन पैसिव कंपनी के, ये कहाँ गए? हो सकता है इस वीडियो के बाद ये लोग आ जाएं, लेकिन आप देख रहे होंगे, नोटिस कर रहे होंगे कि अभी कोई भी सामने आने को तैयार नहीं है। दरअसल दोस्तों बात क्या है कि मैं आप लोगों को बता चुका हूं, ऑन पैसिव कंपनी में जितने भी ये लोग काम कर रहे हैं, बड़े-बड़े चेहरे जो आपको दिख रहे हैं, ये सारे के सारे हकीकत में ही ऑन पैसिव कंपनी के मालिक हैं। जी हाँ दोस्तों, पार्टनर्स बोल लीजिए या मालिक बोल लीजिए, ऑन पैसिव कंपनी का सीईओ ऐश मुफारा जो है वो सिर्फ एक चेहरा है, लेकिन ये सब लोग मिल बांट के आपस में काम कर रहे हैं। और आगे आने वाली वीडियोज़ में मैं आपको बहुत सारी इसके बारे में भी जानकारी देने वाला हूँ। चलिए दोस्तों, इस बारे में आप सोचिएगा कि ये लोग सामने क्यों नहीं आ रहे हैं और क्यों अब आपको मोटिवेट नहीं कर रहे हैं। और कुछ लोग तो ऐसे हैं जो अपनी सैलरी ले रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, ये आप लोगों को क्या बोलते हैं कि भाई हम फ्री में आप लोगों को इतनी अपडेट देते हैं, हम वेबिनार करते हैं। लेकिन दोस्तों कुछ लोग ऐसे हैं ऑन पैसिव में जो बाय प्रोफेशन मोटिवेशन स्पीकर हैं। जी हाँ दोस्तों, वो बाय प्रोफेशन मोटिवेशन स्पीकर हैं और ऑन पैसिव के सीईओ ऐश मुफारा से वो अपनी पर मंथ सैलरी ले रहे हैं। और कुछ लोग ऑन पैसिव के सीईओ ऐश मुफारा के साथ मिलकर यानी कि पार्टनरशिप में काम कर रहे हैं और जितना भी पैसा हम लोगों का जा रहा है ये सारा का सारा आपस में बांट रहे हैं। तो दोस्तों चलिए आते हैं अभी आज के अपने मेन मुद्दे पर। दोस्तों एक ओ ट्रैकर प्रोडक्ट की हम सबसे पहले बात करेंगे। आप सभी जानते हैं आज से लगभग 11-12 महीने पहले, लगभग एक साल ही हो गया है, ओ ट्रैकर को ऑन पैसिव के हैदराबाद ऑफिस से लॉन्च किया गया था। तो दोस्तों वो ओ ट्रैकर को अभी पिछले 3-4 महीने से हफ्ते हफ्ते का खेल चल रहा है और मैं आप लोगों को टाइम टाइम पे बता ही रहा हूँ कि अभी नेक्स्ट वीक ओ ट्रैकर आने वाला है, नेक्स्ट वीक अब ओ ट्रैकर बोला गया है। तो दोस्तों उसका तो आपको सिर्फ नाम भी नहीं दिखाई दिया, लेकिन कल को नाम भी आ सकता है। अभी आपको अपने बैक ऑफिस में एक ओ स्टाफ का नाम दिखाई दे रहा होगा। तो दोस्तों ये सिर्फ नाम बनाना, ये नाम दिखाना, जैसे अभी आपको ओ मेल दिखाई दे रहा है वो थोड़ा सा चल रहा है, उससे क्या रेवेन्यू जनरेट होगा, एक साल से ज़्यादा टाइम हो गया है, जो ओ ट्रीम चल रहा है उसने क्या क्रांति इस दुनिया में ला दी, ये भी आप सब लोग सोच सकते हैं। एक ओ मेल आपको झांसे के लिए वहाँ पे दिखाया गया है, थोड़ा सा जल्दबाजी में ऑन पैसिव के सीईओ ने कि अब काम नहीं चलने वाला है, कुछ न कुछ तो इनको दिखा दें, जिसको देखकर ये लोग कुछ मोटिवेट होते रहें। दोस्तों ऐसे ही ओ स्टाफ का एक लॉलीपॉप आप लोगों को चुसाया गया है जो वहाँ पे नाम डाला गया। मैं आप लोगों से बहुत बार बोलता हूँ कि आप लोग से मिलिए, बात करिए और पूछिए ये क्या है। जो IT के जानकार हैं, पिछले 4-5 हफ्ते से भी ऑन पैसिव का सीईओ ऐश मुफारा आप लोगों को, हम लोगों को, सबको बेवकूफ़ बना रहा है कि नेक्स्ट वीक ये होने वाला है, नेक्स्ट वीक हमारे पास ओ स्टाफ होगा, ओ ट्रैकर होगा।
लेकिन दोस्तों मैं आप लोगों को फिर बता दूं, ये आप लोगों को बोलेंगे बीटा टेस्टिंग। आप लोग ज़रा थोड़ा सा सोचिएगा, जो ओ ट्रैकर आज से एक साल पहले लॉन्च हुआ था, वो ओ ट्रैकर आज भी वो बीटा टेस्टिंग के लिए भी उपलब्ध नहीं है। यानी कि अब अगर आज वो आपके सामने आ जाए, सीधा सीधा आपके पास आ जाए, तो भी उसकी बीटा टेस्टिंग ही ये लोग बोलेंगे कि बीटा टेस्टिंग चल रही है। लेकिन दोस्तों मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, ना तो कोई ऐसा ओ ट्रैकर है और ना कोई ऐसा प्रोडक्ट है। अब आप लोग इन लोगों से सीधा सवाल करिए कि कहाँ है वो क्रांतिकारी प्रोडक्ट जिनसे हमारे पास रेवेन्यू आना था। दोस्तों आप यहाँ पे फिर मैं आपको याद दिलाऊंगा, आप यहाँ पे ज्वाइन क्यों हुए? आप इसलिए ज्वाइन नहीं हुए कि हम ऑन पैसिव कंपनी को नौ नौ हज़ार रुपये देंगे और आने वाले बीस तीस सालों में ऑन पैसिव कंपनी से हमारे पास रेवेन्यू तैयार होगा। आज वो बनना स्टार्ट करेगी, सर्वर बनाएगी, डेटा सेंटर बनाएगी, प्रोडक्ट बनाएगी और आगे आने वाले बीस तीस साल बाद जब ये जो आज के प्रोडक्ट है फेसबुक, जूम, व्हाट्सअप, गूगल, ये सभी उससे भी बीस साल आगे हो चुके होंगे, तब जाके हमारे पास कुछ दस रुपये, बीस रुपये, पचास रुपये हर रोज़ के आने स्टार्ट हो जाएंगे। दोस्तों आपने पैसे ऑन पैसिव कंपनी को इसलिए दिए हैं कि इसने बहुत सारे प्रोडक्ट तैयार कर लिए हैं और वो जैसे ही ऑन पैसिव कंपनी पूरी दुनिया में वर्ल्ड वाइड लॉन्च हो जाएगी तो ऑन पैसिव कंपनी के जितने प्रोडक्ट हैं वो पूरी दुनिया में जाएंगे और पाँच सौ करोड़ इंटरनेट यूजर उनको यूज करेंगे और हमारे पास रेवेन्यू आएगा। लेकिन दोस्तों अभी कुछ लोग आप लोगों को, अगर आप किसी की टीम के मेंबर हैं तो वो आप लोगों को बताने लग गए हैं कि भाई सिस्टम बनने में टाइम लगता है। लेकिन दोस्तों आज के बाद आपको सुनने को मिल सकता है शायद, लेकिन आपने कभी पहले ऐसु फारा से या गुरसमिंदर ढिल्लन से या जस्सी से या कोटियन से, इन जैसे किसी लोगों से, जितने भी ये मोटिवेशन स्पीकर है, किसी से सुना कि सिस्टम बनने में टाइम लगता है? नहीं सुना दोस्तों। क्यों नहीं सुना? क्योंकि इन लोगों को जल्दी से जल्दी पैसा लेना था आप लोगों से, आप लोगों को बेवकूफ़ बनाकर। और अगर ये लोग ये बोलते पहले कि भाई इस सिस्टम को बनने में टाइम लगेगा, तो इनको पता है कि मार्केट में सभी लोग जितने भी हैं वो ज्वाइन नहीं करेंगे। वो यही सोचेंगे कि भाई जब बन जाएगा, जब कुछ आ जाएगा, हम इतना लंबा इंतजार नहीं करेंगे, तब हम लोग इस कंपनी में इन्वेस्ट कर देंगे। लेकिन दोस्तों ये लोग आप लोगों को ठगने के लिए ये बोल रहे थे। आपने एक वेबिनार भी देखा होगा, एक क्या बहुत सारे जो वेबिनार है गुरसमिंदर ढिल्लन के, जो हिंदी में, जो इंडिया के लिए स्पेशल हैं और हर कंट्री के लिए एक एक हैं, जो इंडिया के लिए स्पेशल हैं इन लोगों के पैसे लगवाने के लिए, वो आपको बोलते रहते थे कि हमारे तीस प्रोडक्ट रेडी हो गए हैं, जल्दी ही आने वाले हैं और अभी लॉन्च होने वाला है, दो हज़ार बीस में तहलका मच जाएगा। लेकिन दोस्तों उसके दो साल बाद भी आज दो हज़ार बाईस में भी कोई भी प्रोडक्ट ऑन पैसिव कंपनी का नहीं है। ये कंपनी लॉन्च क्या करेगी, इसके पास है क्या और दुनिया यहाँ पे क्यों आएगी मनी रोटेशन कराने के लिए, हमारे को इनकम देने के लिए तो कोई आने से रहा। दोस्तों ये ऑन पैसिव कंपनी जो दो हज़ार उन्नीस में लॉन्च होने वाली थी, फिर बीस में लॉन्च होगी, ऐसा कर करके बहुत लोग के पैसे यहाँ पे लगवाए गए हैं। लेकिन दोस्तों मैं आप लोगों को बता चुका हूँ कि जिस दिन भी ये लॉन्च करेगा और पे आउट देना स्टार्ट करेगा, ऑन पैसिव का सीईओ ऐश मुफारा और इसका गैंग पूरा का पूरा सारा जो है वो जेल में चला जाएगा, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ एक मनी सर्कुलेशन, एक पोंजी स्कीम को लॉन्च करेगा। दोस्तों यहाँ पे एक बात और मैं आप लोगों को याद दिलाना चाहूंगा, ऑन पैसिव का सीईओ ऐश मुफारा बोल रहा था कि जनवरी के सेकेंड वीक में हम लोग मार्केट कैंपेन शुरू करने जा रहे हैं। वो मार्केट कैंपेन दोस्तों आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं 2018 के छठे महीने से शुरू हो रही है और वो मार्केट कैंपेन आज 2022 के जनवरी के सेकंड वीक में ऑन पैसिव का सीईओ ऐश मुफारा शुरू करने जा रहा है। लेकिन दोस्तों ना तो कोई मार्केट कैंपेन है, ना कोई प्रोडक्ट है और ना ही कोई लॉन्चिंग का सिस्टम है, कुछ भी नहीं है दोस्तों। इस कंपनी के पास सिर्फ एक ओ फाउंडर की वेबसाइट है जो पहले गो फाउंडर की हुआ करती थी, जहां पे लोग सिर्फ और सिर्फ पेमेंट कर सकते हैं, उसको खोल सकते हैं और लोग को बेवकूफ़ बनाने के लिए कुछ न कुछ नए नाम वहां पे ऐड कर दिए जाते हैं। लेकिन दोस्तों अभी आपके पूछने का क्या क्वेश्चन है कि वो एक साल पहले ओ ट्रैकर जो लॉन्च हुआ था, ओ अकेडमी जो लॉन्च हुआ था, O Connect आपका आने वाला था। तो दोस्तों ये सारे सवाल अभी आप इन लोगों से पूछिए और अगर मुझसे पूछे तो मैं बताना चाहूँगा कि ना तो ऐसा कोई प्रोडक्ट बन सकता है और ना ही इन लोगों ने बनाया है। ये सारा का सारा हम लोगों से पैसा लेने के लिए एक जाल बिछाया गया था जिसमें बहुत सारे लोग फंस चुके हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and bye bye.